हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि रैंकिंग टूर्नामेंट का क्वालिफाइंग राउंड स्टार्ट हो गया था। डेजर की टीम जिस भी टीम का सामना कर रही थी उसे बड़ी आसानी से हरा दे रही थी और धीरे धीरे उनका रैंक थर्टी के अंदर पहुंच जाता है। जिसके बाद आगे हम देखते हैं कि डेजर की टीम ने क्वालिफाई राउंड पास कर लिया है और फिर ये खबर न्यूज़पेपर में भी आ जाती है, जो देखकर अल्फा क्लास के एक प्रोफेसर ब्लू मून पार्टी के ऊपर चिल्ला रहे होते हैं कि यह सब क्या है, बीटा क्लास के स्टूडेंट्स रैंक थर्टी के अंदर है, क्या बकवास है ये। हम उन नीच बीटा क्लास वालों को हमारे क्लास में लाकर क्लास को गंदा नहीं कर सकते। तुम सब ब्लू मून के चुने हुए मेंबर्स हो, भले तुम अभी फर्स्ट ईयर के हो, लेकिन तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमारे प्राइड और ट्रेडिशन को प्रोटेक्ट करना। इसीलिए रैंकिंग टूर्नामेंट के फाइनल राउंड में तुम्हें चाहे किसी भी हद तक क्यों ना जाना पड़े, लेकिन उन्हें एलिमिनेट करे बिना वापस मत आना। उनमें से कोई एक भी सिंगल रैंकर नहीं बनना चाहिए। इतना कहकर वो एजेस्ट से कहता है कि तुम पहले डेजर्ट से लड़ चुकी हो, तो क्या तुम उसे हरा सकती हो? जिसके जवाब में एजेस्ट कहती है कि हाँ, मैं उसे जरूर हराऊंगी। इतना कहकर एजेस्ट मन ही मन कहती है, डेजर, जब से तुमने मुझे हराया है मैं तुम्हें कभी भूल नहीं पाई हूँ। तुमने मुझे पहली बार हार का एहसास दिलाया है, इस बार मैं तुम्हें किसी भी हालत में हरा कर रहूंगी। उसके बाद एजेस्ट वहां से जब जा रही थी तब उसके पार्टी के दो मेंबर्स उसके सामने आते हैं, जिसमें से एक का नाम डोनेटा था और दूसरे का नाम पर्सिवल था। ये वही लड़का था जो पराम को हराने के बाद भी उस पर अटैक किए ही जा रहा था। आगे एजेस्ट जब उनसे पूछती है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या करने आए हो, जिसके जवाब में डोनेटा कहता है कि क्या तुम रोमांटिका को सबक सिखाने का काम मेरे ऊपर छोड़ सकती हो, और पर्सिवल कहता है कि और मैं पराम को संभाल लूंगा। ये सुनकर एजेस्ट कहती है कि ठीक है, हमें एक पार्टी की तरह एक साथ मिलकर लड़ना चाहिए। जिस पर डोनेटा कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन मुझे अपना पर्सनल बदला पूरा करना है। फिर जब एजेस्ट पर्सिवल की तरफ देखती है तो उसकी आंखों में भी बदले की आंख साफ साफ दिखाई दे रही थी। यह देखकर एजेस्ट कहती है कि ठीक है ठीक है, तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मेरी भी एक शर्त है, तुम में से कोई भी डेजर को नहीं छुएगा, उसे तो मैं अकेले हराऊंगी। इसके बाद अगले सीन में हम डेजर को देखते हैं जो अभी पराम और रोमांटिका के साथ ट्रेनिंग रूम में आया होता है, जहां पराम और रोमांटिका उससे पूछते हैं कि हम आज क्या ट्रेनिंग करेंगे, जिसके जवाब में डेजर बताता है कि आज हम कोई ट्रेनिंग नहीं करेंगे, आज हमें एक दूसरा काम करना है। इसके बाद डेजर उन्हें लेकर एकेडमी के लाइब्रेरी में चला जाता है और टेबल पर काफी सारी बुक्स रख देता है, जो देखकर पराम और रोमांटिका एकदम हैरान हो जाते हैं। अरे बाप रे, कहीं बुक तो नहीं पढ़नी रे। आगे पराम कहता है कि ये सारी तो हिस्ट्री के बारे में बुक्स हैं, जिस पर डेजर कहता है कि हाँ बिल्कुल सही कहा, और तुम दोनों को अभी के अभी ये हिस्ट्री पढ़नी है। अब ये सुनकर तो जैसे रोमांटिका को एक झटका लगता है और वो काफी जोर से चिल्लाती है, नहीं।
तो डेजर उन्हें बताता है कि फाइनल राउंड एक शेडो वर्ल्ड के अंदर होगा और शेडो वर्ल्ड काफी सारे अलग अलग हिस्टोरिकल इवेंट से मिलकर बना है, तो अगर तुम उन इवेंट्स को रोक लेते हो तो शेडो वर्ल्ड को भी पार कर जाओगे। तभी रोमांटिका कहती है <laughs> तुम्हारी बात तो सही है, लेकिन हमें तो ये पता ही नहीं कि कौन से हिस्टोरिकल टाइम से कौन सा इवेंट आएगा। जिस पर डेजर कहता है कि इसीलिए मैंने कुछ बुक्स रैंडमली सिलेक्ट करी है, ये पढ़ लो। अब ये सुनकर रोमांटिका चालाकी दिखाते हुए कहती है कि अब हम तुम्हारे अंदाज के हिसाब से तो नहीं पढ़ सकते ना, क्या होगा अगर तुम्हारा अंदाज गलत साबित हो गया, फिर हम क्या करेंगे। जिसके जवाब में डेजर कहता है हाँ तुम्हारी बात में दम तो है, लगता है अब हमें सारे हिस्टोरिकल इवेंट्स को पढ़ना पड़ेगा। मैं ना तुम दोनों पर बोझ नहीं डालना चाहता था, लेकिन अगर रोमांटिका यही चाहती है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो फिर उस बुक शेल्फ की सारी बुक्स को पढ़ लेते हैं। और ये सुनते से ही रोमांटिका और पराम सीधे होकर चुपचाप डेजर की दी हुई बुक्स को पढ़ने लगते हैं। उन्हें देखकर डेजर सोचता है कि मैं अंदाजा नहीं लगा रहा हूँ, मुझे अच्छे से पता है कि फाइनल राउंड में क्या होने वाला है। इसके बाद आगे पराम डेजर को छुपते हुए देख रहा था और तभी रोमांटिका पराम को देख लेती है और उसकी टांग खींचते हुए कहती है कि क्या तुम दोनों के बीच में कुछ हुआ था क्या है? क्या तुम दोनों साथ में शॉपिंग करने गए थे और साथ में कुछ खाया भी था? कहीं तुम दोनों डेट पर तो नहीं गए थे? ये सब सुनकर तो पराम का फेस एकदम लाल लाल टमाटर हो जाता है और ये देखकर तो रोमांटिका उसे और ज्यादा चिढ़ाने लगती है और ऐसा करते करते पराम की बुक उसके हाथ से छूटकर डेजर के सर पर जा गिरती है, जिस पर डेजर उनकी तरफ एक डरावनी स्माइल करके कहता है कि अभी हमें बुक्स पढ़ना चाहिए, क्यों सही कहा ना? जिस पर वो लोग चुपचाप फिर से बुक्स पढ़ने लगते हैं। अब इसके थोड़ी देर बाद एजेस्ट आकर डेजर के पास खड़ी हो जाती है, जिस पर डेजर कहता है कि काफी दिनों बाद मिल रहे हैं एजेस्ट, वैसे मैंने सुना है कि तुमने ब्लू मून पार्टी ज्वाइन कर ली है, अच्छा डिसीजन है। यह सुन के एजेस्ट पूछती है कि तुम्हारा ऐसा कहने का मतलब क्या है? तो डेजर कहता है कि तुम्हें तो एकेडमी के स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी में होना ही चाहिए, तुम तो ये डिजर्व करती हो। आगे एजेस्ट कहती है कि ठीक है, मैं सीधा काम की बात करती हूँ, मैं यहाँ पर। एजेस्ट इतना बोल ही रही थी कि डेजर कहता है कि तुम यहाँ पर मेरे साथ वॉर डिक्लेयर करने आई हो, है ना? जिस पर एजेस्ट कहती है कि हाँ, मैंने उस दिन तुम्हें कम समझने की काफी बड़ी गलती कर दी और उसके लिए मैं तुमसे माफी भी मांगना चाहती हूँ, मगर मैं दोबारा तुमसे हारने नहीं वाली हूँ, मैं तुम्हें हराने के लिए अपना सब कुछ लगा दूंगी। यह सुनकर डेजर सोचता है कि अच्छा है अच्छा है, मुझे ऐसे ही इस्तेमाल करके और ज्यादा स्ट्रोंग बनो। मैंने उस दिन तुमसे लड़ते वक्त अपने आप पर काफी जोर डाला था, जिससे तुम्हारे अंदर मुझे हराने का जोश आए और तुम हमारा फ्यूचर बदल सको। अब उसके अगले दिन रैंकिंग टूर्नामेंट का फाइनल राउंड स्टार्ट होने वाला था, जहां पर काफी सारे लोग देखने आए थे। और तभी हम डेजर और उसके ग्रुप को देखते हैं, जहां पर सब काफी आराम से बकचोदिया कर रहे थे, कोई टेंशन नहीं। जो देखकर डेजर सोचता है कि ये दोनों तो बिल्कुल भी नर्वस नहीं है भाई, ठीक है ठीक है, अच्छी बात है ये तो। फिर डेजर रोमांटिका और पराम को बुलाकर कहता है कि क्या तुम दोनों तैयार हो, जिस पर वो दोनों हाँ में जवाब देते हैं। तो डेजर कहता है कि ठीक है फिर चलो चलते हैं। और इसके बाद वो स्टेज पर आते हैं जहां पर और भी काफी सारी टीम्स होती हैं। वहां पर ब्लू मून का एक लड़का डेजर को देखकर कहता है तो ये है डेजर, देखने से तो इतना कुछ खास नहीं लगता। जिस पर ब्लू मून की दूसरी एक लड़की उससे कहती है कि उसे कमजोर समझने की गलती मत करो, याद है ना प्रोफेसर ने हमसे क्या कहा था। जिसके जवाब में वो लड़का कहता है, ऐसे लड़के के बारे में फिक्र करना एकदम बेवकूफी है। और तभी वहां पर अनाउंसमेंट होती है कि रैंकिंग टूर्नामेंट अभी स्टार्ट होने वाला है, जो सुनकर सारे लोग काफी जोश में आ जाते हैं, ये वो वो। आगे अनाउंसमेंट में बोला जाता है कि शेडो वर्ल्ड को क्लियर करने के लिए पार्टिसिपेंट्स को एक इंसिडेंट को सोल्व करना होगा। ये सुनकर रोमांटिका कहती है कि लगता है कि वो हमें इंसिडेंट के बारे में अभी नहीं बताने वाले हैं, जिस पर डेजर कहता है कि हाँ, इस इंसिडेंट को फाइंड करना भी इस राउंड का एक पार्ट है। आगे अनाउंसमेंट कंटिन्यू होती है कि शेडो वर्ल्ड के अंदर मैजिक अटैक या किसी भी दूसरे तरीके का अटैक करना अलाउड है। अगर एक स्टूडेंट को काफी ज्यादा डैमेज मिलता है तो तुम वहीं के वहीं डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, और जो इस शेडो वर्ल्ड को क्लियर करने में जितना कामयाब होगा उसे उतने पॉइंट्स मिलेंगे, और टॉप नाइन में आने वाले स्टूडेंट्स को सिंगल रैंकर्स का टाइटल दिया जाएगा। तभी पराम कहता है कि अभी तो हम सबसे नीचे हैं, जिस पर डेजर कहता है कि हाँ, अगर हमें सिंगल रैंकर बनना है ना तो उसके लिए या तो इस शेडो वर्ल्ड को खुद से पार करना होगा या फिर बाकी के हर एक स्टूडेंट को हराना होगा। और फिर उनके सामने शेडो वर्ल्ड का गेट ओपन होता है जिसमें से काफी तेज रोशनी निकलती है और सभी के सभी स्टूडेंट्स उसके अंदर चले जाते हैं। इसके बाद डेजर जब शेडो वर्ल्ड में आता है तो वहाँ पर एक अनाउंसमेंट होती है, शेडो वर्ल्ड में आपका स्वागत है, आप सबके लोकेशन रैंडमली सेट किए गए हैं, शेडो वर्ल्ड को क्लियर करने के लिए गुड लक। ये सुनने के बाद डेजर सोचता है कि मुझे पहले पराम और रोमांटिका को ढूंढना होगा, लेकिन तभी अचानक से उसकी तरफ कोई आइस मैजिक से अटैक करता है जिससे डेजर बच जाता है। और तभी हम देखते हैं कि ये वही ब्लू मून की लड़की होती है जो शेडो वर्ल्ड में आने से पहले डेजर के बारे में बात कर रही थी। वो उसे देखकर कहती है कि मैं काफी लकी हूँ जो शेडो वर्ल्ड में आते ही तुम्हारे सामने आ गई। जिस पर डेजर कहता है अच्छा।
मुझे पता नहीं था कि मैं इतना फेमस हूँ। और तभी वो लड़की डेजर पर अपने आइस मैजिक से अटैक कर देती है, जिसे डेजर अपने फायर मैजिक से रोक लेता है। इसके बाद वो लड़की एक साथ दो स्पेल का यूज करते हुए डेजर की तरफ वाटर मैजिक से अटैक करती है, जिसे डेजर रोक लेता है और सोचता है कि उसने दो स्पेल क्यों यूज किया। और तभी उस लड़की का वाटर मैजिक आइस में बदलकर टूट जाता है, जो कि एक टोर्नेडो में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जिस पर वो लड़की होशियार बनकर कहती है कि ये देखकर कैसा लगा, इस तरीके का मैजिक तुम जैसा कॉमनर कभी सपने में भी नहीं सोच सकता होगा। जिस पर डेजर कहता है कि बेशक तुम तो काफी स्ट्रोंग हो, लेकिन तुम्हें ना सीधा मेरे ऊपर अटैक करना चाहिए था, लगता है कि तुम अपने मैजिक को सही से कंट्रोल नहीं कर पा रही हो। तभी डेजर एक चुटकी बजाता है, जिससे उस लड़की का मैजिक सर्कल और मैजिक वहीं पर टूट जाता है। और फिर डेजर उस टूटे हुए आइस को इकट्ठा करके एक काफी बड़ा आइस अटैक करता है। यह देखकर वो लड़की अपने सामने एक बैरियर बना लेती है और कहती है कि तुम जैसे कॉमनर का अटैक मुझ तक कभी नहीं पहुंच पाएगा। लेकिन तभी वो आइस काफी सारे टुकड़ों में अलग हो जाता है और उस बैरियर के साइड से घूमकर उस लड़की पर अटैक कर देता है और बेचारी वो लड़की डिस्क्वालीफाई हो जाती है। बहुत होशियार बन रही थी। और इसी होशियारी निकलने के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।